बिसमिल्ब रह्मान रहीम, अस्काम लेकुविवर्स, आज मैं बना जारा हूँ स्पेश्चल चिकन कॉर्मा, मैंने इसमें 3 किलो चिकन लिया है और मैंने तकिवन 3 पाओ, इसमें मैंने प्यास को मैंने कट कर लिया है, अब सबसे पहले हम प्यास और गोश्ट को फ्राइ कर ल आप गोश्ट फ्राइ करेंगे, विवर्स लिए देखें, और गरम हो गया है आप गोश्ट फ्राइ करने से पहले मैं आपको एक टिप बताता हूं कि आपने जब भी गोश्ट फ्राइ करना है तो एक चुटकी इसमें नमक डाल दीजएगा, इससे क्या होगा कि नीचे साथ चिप करेंगा नहीं इसके साथ, जो में गोश्ट को डालते हैं, नीचान अचान ने देखता हैं, आपिन गोश्ट पर भी जालना है, अपिरा से डालना है, बिसमिल्लाहां, जालना ही है, लिए बताते हमारे और उपर छिंटें नहीं बढ़ते हैं, ओल कि ओल्द कि उससे एंब नहें पैमारा पान was ? वाल में फाने एकासे पाने के लिए पान से दुझाल में के वेड़र है भान के लिए अपर धकना बीदेरेंगे पानों यह पान पान से नहींude मेरे क इसे दुझाल में और इसे एक मुंतवाँ ब्राउन होजेगा तो हम इसे निकालने गों यह का कंवार ह्सक्तिक ब्राउन हो गया रहे का अब इसे से निकाल लेते हैं लिखे के कंने चिकन दिया है अब हम इसके बनाने करे तरीके की तरफ इंते हैं वाइसरी के अमने बर्तन गर्म कर लिए है अब इस प्यास को उसमें डाल के फ्राइ करेंगे बिसमिल्द लारा मधाई वाचा उसे प्यास ब्राउन अने शुरू हो घ्राय है अब थौटा सावरे से ब्राउन करेंगे एसे निकाल लेंगे और फिर तबारा थोधा इसमें ब्राउन हो गया है मैंने आच भी बंद कर दिया है अब हम इसे निकाल देंगे बिस्मिल्लारामादा कर देंगे मैं इसे अच्छे दिके से पैस कर रहा हूं इसे क्या उजात को ओइल सारा इसका वो निकाल जाएगे इसे कि अच्छारी मैंने दें लिया है और जो मसाला हमने आज हमने ब्राउन किया था वह इसमें दाफ्टे हम ग्रैंट कर लेंगे अब मैंने इसमें खड़े मसाले लिया है इसमें कड़ी पता जलवत्री दाचनी का और तीन मोटी लाचनी है मैंने लॉंग और जीरा और काली में चसाबद दिया लिए वह इसमें थोड़ा फ्राइट कर लेंगे से वह इसी में घूम लेंगे से उसके बाब फिर हम इसमें अब हट्रा कर लेंगे यह थोड़ा från लेंगे वह सपंधा डे मीम्शू अब इसमें अब आपकर होस्ताइब अब इसमें और दिख फ्रिम लार्प्त का पेस्ट आप ऑजके마ेर्इसे में और ए भात्रा टीम रभी 2016 प्ष्स्ण्य का यह कि यह दोflies को constrained अब इसे प्रून लेंगे, इसा कीजसें लाइट ब्राउन कर लेंगे अद्राक लेशन के पेस्टत, अब के हमारे में हो चुका वागे अद्राक लेशन के पेस्ट हुई, अब हम इस में चौब हुई पेस्ट हुई सबस मिर्चे वो डालेंगे इसमें 8-10 अदर मैंने सबस मिर्चे नहीं थी इसका पेस्ट मैंने बना लिया था अब हम इसे इंबली और आलो बहारा शामल कर देंगे अब ट्रमाटर है तीन से चार अदर बड़े साइज के टमाटर काते हैं वह भी इसमें शामल कर देंगे इसमें पांच मिन्ट घूम लेंगे इसमें पांच मिन्ट होगे हैं इसमें रहा हुआ है की की कि अब हम इसमें मसाले दालंगे यहांट मेंने वो औन अ हालव इसमें टेबल Спून में नमक वन टेबल स्पून में अलदी वार तू टेबल सुन मेंने पिशा दन्या ओर वन मेरे तै blueberry tea spoon वृ ती में उ मैंने लाल मिर्च और वन टीस्पून मैंने रशी द़डा मिर्च लियु ज़ाओ वू इसमेर, प्याज को दही में, समौ अधी द्वी ज़ार। जो हमने प्राइ किया है, इसमें प्याज जो दई में हमने इसे ग्रैंट कर लिया था, आई होए तो वह हमें इसमें शामल कर लिया, इसमें हम इच्छे तीगे से हला देंगे इसे, और इसे आप 10 से 15 मिन्ट के लिए हम इसे ढखना उपर दे देंगे, पकने देंगे इसे, इसे ही इसे पका सकते हैं, आज देखे कलर भी कितना मार्शाला से प्यारा है, आप पांच मिन्ट के लिए बहुए इसके अपर दखना दे दे देता है, बिस्मिल्लारा मल रहा हुए, यह पांच मिन्ट हो गया है, यह देखर हमारा मार्शालाल, कर्मे का हमारा भीड़ी इस्टाइल कौर्मा है हमारा यह है इस कलप बहुत प्यारा आया, आप या ज़ अन्हें शेड़ शामल कर देंगे इसमिल्ला रमाल रहीं कि इसमिल्ला रमाल रहीं कर्म आप कि इस कि देखें देखी तरह का कोर में और आप हमारे चैनल को जली से सब्सक्राइब कर लें लाइका बटन दबा लें ताकिया रमजान के हवाले से आगे रमजान आ रहा है उसके हवाले से हम आपको बहुत सारी रेस्पिस शेयर करेंगे आप से अब घर में असानी से बना सकते हैं अब इसमें क्यों गोश्त हमारा वैसे गट चुका वाथा आप हम इसमें एक ग्लास पानी डाल के अगर आप डालना चानल डाल सकते नहीं भी डालते तो नहीं है देखें को मसाला फिर भी हमारा है इसमें तक हम एक ग्लास पानी डाल के तो दस पंदा मिट के लिए इसे मीडियम आज पे पकने के लिए छोड़ देंगे से इसमें लास पानी डाल दिया हमने और अब इसे हम 10 मिट के लिए पकने के लिए इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे गोश्त हमारा वैसे प्राई में ही गल चुका है अगर थोड़ा बहुत कसर भी हुई तो वह इसमें ही गल जाएगा तो मीडियम आज पे आम इसे इसमें बारमें बहुत बहुत ज्यादा आ रही है अब हम इसे सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं यह देखें गोश्त हमारा टूटा नहीं है उसी तरह यह देखें माश्रा से अब हम आज को बंद कर देते हैं अब इसे सब इंब में इंकार देते हैं इसमें बारमा करें इसमें निकाल लिया है और गानिश के लिए हम इसमें सबस दुनिया डाल देते हैं और इस तरह दो हमें यह ट्राइक कर लें और बेल को बिटन दुबागा ना भूदियेगा ताके हमारी नहीं आने वाली रमजान के हवाले से भी आपको फॉरन उसका नोटिफिशन मिल जाए करेगा और रमजान के वाले से इंशातर आपके बहुत सारी डिशिज हम बताएंगे जो आप घर में बना सकेंगे अम आप अपने कमेंट्स लाजमी दीजेगा और बहुत मज़े का यपन है स्पाइसी भी है और यह नया अंदाद है देगी स्टाइल कोर्मा और हमें कमेंट्स लाजमी अपने भीजा करें आप इस SP को लाजमी ट्राइव कीजिएगा अब हमें इजाज़त दीजिएगा अलाफिष रहें अबाद रहें